आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे TCP के स्टेट डायग्राम के ऊपर। उसमें हम देखेंगे कि TCP प्रोटोकॉल के हिसाब से कैसे कनेक्शन बनाता है, डेटा ट्रांसफ़र करता है और फिर कनेक्शन को फिनिश करता है। आपको याद होगा कि इसके पहले वीडियो में जो इंट्रोडक्शन टू TCP का वीडियो था, उसके एंड में हमने देखा था कि TCP कैसे three way handshake करके कनेक्शन बनाता है, जिसमें कि एक सिन पैकेट जाता है, फिर सर्वर से उसका ऐक आता है इस सिन का, फिर उसका खुद का एक सिन रहता है और फिर क्लाइंट उसको एक ऐक भेजता है। ये सिन क्या होते थे? जो आईएसएन बनता था, जो इनिशियल सीक्वेंस नंबर, ये क्लाइंट का बन गया, ये आईएसएन सर्वर का बन गया। ये रैंडम 32 बिट नंबर्स हैं जो एक दूसरे को वो बताते हैं कि देखो ये मेरा इनिशियल सीक्वेंस नंबर है, जो आगे के जो मैं बाइट्स भेजूंगा वो इसके हिसाब से आएगा, इससे आगे जो नंबर्स हैं वो उन बाइट्स के नंबर्स होंगे। और सर्वर भी वो सेम चीज़ क्लाइंट को बताता है अपने सिन पैकेट में यहाँ पे कि देखो ये मेरा इनिशियल सीक्वेंस नंबर है, मैं भी तुमको जो बाइट्स भेजूंगा, क्योंकि TCP एक बाई डायरेक्शनल प्रोटोकॉल है, वो दोनों साइड्स को एक साथ बात करने का मौका देता है। तो ये मेरा सीक्वेंस नंबर है और ये यहाँ से शुरू होगा, मेरा जो बाइट के जो नंबर्स है वो यहाँ से शुरू होंगे। और फिर क्लाइंट बोलता है कि चलो ठीक है, मुझे तुम्हारा पैकेट मिल गया। तो जो सिन, सिन ऐक और ऐक, ये जो three way handshake है, ये हर TCP कनेक्शन के शुरू में होता है। उसके बाद हमने थोड़ा सा डेटा ट्रांसफ़र के बारे में भी देखा था कि कैसे एक बार कनेक्शन एस्टेब्लिश हो जाता है, उसके बाद जो भी डेटा हम भेजते हैं उसमें फिर वो सिन फ्लैग ऑन नहीं होता, क्योंकि एक बार सीक्वेंस नंबर सिंक्रोनाइज होने के बाद उसको बार-बार करना गलत होगा। तो डेटा जो है, मान लीजिए यहाँ पे जो पहला बाइट है उसका नंबर है 8001, तो सीक्वेंस नंबर भी वो सेम होगा। और ये जब जाके सर्वर के पास पहुँच जाता है तो सर्वर बोलता है कि चलो, आम, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे क्लाइंट ने दो पैकेट्स भेजे हैं, एक तो उसने 1000 बाइट्स यहाँ पे भेजा और उसके बाद 1000 बाइट्स फिर यहाँ पे भेजा। तो फिर जब 2000 बाइट्स सर्वर के पास आके पहुँच गए तो बोलता है कि चलो जो लास्ट बाइट तुमने भेजा था उसका जो नंबर था वो था 10,000, जो मुझे नेक्स्ट बाइट चाहिए एक्नॉलेजमेंट में यहाँ पे देखिए वो 10,001 करके दिया है उसने, तो वो नेक्स्ट बाइट मुझे चाहिए। और खुद का जो सीक्वेंस नंबर है वो है मेरा 15,001, क्योंकि पता नहीं लास्ट टाइम उसने 15,000 तक भेजा होगा, तो अभी वो 15,001 का सीक्वेंस नंबर बना के भेज रहा है। यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि सर्वर जो है वो जो एक्नॉलेजमेंट भेज रहा है क्लाइंट के डेटा को, उस एक्नॉलेजमेंट पैकेट में वो खुद भी आ, कुछ 2000 बाइट्स के डेटा भेज रहा है यहाँ पे, जो कि जब क्लाइंट के पास पहुँच गया तो क्लाइंट बोलता है कि चलो मुझे 17,000 तक डेटा मिल गया, जो नेक्स्ट बाइट मुझे चाहिए वो 17,001 का होगा। ये मेरा एक्नॉलेजमेंट है, उसका सीक्वेंस नंबर है 10,001, क्योंकि वही तो चाहिए था तुमको, मतलब मैंने दस हज़ार तक भेजा था, तुमने एक्नॉलेज किया था कि मुझे दस हज़ार एक चाहिए, तो वो मेरा अभी सीक्वेंस नंबर है दस हज़ार एक। तो ये हम इसके पहले वीडियो तक देख चुके थे। चलिए अभी देखते हैं कि connection termination कैसे हो सकता है जबकि क्लाइंट और सर्वर दोनों को टर्मिनेट करना हो। मतलब क्लाइंट बोलता है कि चलो मुझे टर्मिनेट करना है और सर्वर बोलता है कि जो मुझे भी टर्मिनेट करना है, तो दोनों एक साथ टर्मिनेशन के लिए अग्री करते हैं। तो जो क्लाइंट होता है वो एक्टिव क्लोज करता है। एक्टिव क्लोज का क्या मतलब कि क्लाइंट अपने मर्जी से खुद जाके वॉलंटरीली बोलता है कि मुझे क्लोज करना है। सर्वर जो वो पैसिव क्लोज करता है, मतलब क्या, वो क्लाइंट को रिएक्ट करता है, वो अपने तरफ से क्लोज नहीं करता, कर सकता है, कोई मना नहीं है, लेकिन इस सिचुएशन में, इस स्लाइड में हम ये दिखा रहे हैं कि जो क्लाइंट है वो एक्टिव क्लोज कर रहा है। क्लाइंट चाहता है कि क्लोज करना, तो सर्वर उसको पैसिवली रिस्पॉन्ड करता है। तो क्लोज करने के लिए क्लाइंट क्या करेगा, क्लाइंट एक फिन पैकेट भेजेगा। यहाँ पे देखिए ये जो फिन फ्लैग है वो भी ऑन है और एक्नॉलेज तो वो करता ही है क्योंकि पहले कुछ पैकेट्स आए होंगे सर्वर के, तो उसको एक्नॉलेज शायद कर रहा है। लेकिन इसमें जो है जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो देखना है इस पैकेट में कि जो फिन फ्लैग है, जो फिन कंट्रोल फ्लैग है वो ऑन है। तो चलो, तो ये आके सर्वर को मिल गया। फिर सर्वर बोलता है कि चलो मुझे भी फिनिश करना है, तो वो क्या करता है, ये जो क्लाइंट है जो पैकेट आया था उसको एक्नॉलेज करता है। क्या बोलता है कि तुम्हारा सीक्वेंस नंबर एक्स है, मुझे जो नेक्स्ट चाहिए वो एक्स प्लस वन चाहिए और मेरा सीक्वेंस नंबर अभी वाई चल रहा है, मैं तुमको बता रहा हूँ, और मैं भी फिनिश करना चाहता हूँ और मैंने तुम्हारे जो फिनिश के पैकेट को, फिन के पैकेट को एक्नॉलेज भी किया है। क्लाइंट क्या करता है कि जो फिन एक् का जो पैकेट आके क्लाइंट के पास आके पहुंचा उसको फिर वो एक्नॉलेज करता है, बोलता है कि ठीक है अब तुमको एक्स प्लस वन चाहिए था तो मैंने अभी एक्स प्लस वन का पैकेट बनाया है और तुमने जो वाई दिया था मैं वाई प्लस वन को एक्नॉलेज कर रहा हूँ और बस ठीक है, अभी कनेक्शन बंद हो गया। जैसे सिन, सिन एक् और एक् था कनेक्शन बनाने के टाइम, वो सेम डिट्टो रिफ्लेक्शन उसका यहाँ पे हो रहा है, जैसे कि फिन, फिन एक् और एक्। इस स्लाइड में हम Half Close के बारे में बात करने वाले हैं। ये जो Half Close है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से सुनना। तो इसमें क्या होता है, जो क्लाइंट होता है वो अपना मन बनाता है कि चलो मुझे connection close करना है, तो वो क्या करता है, एक फिन पैकेट भेजता है क्योंकि फिन फ्लैग ऑन है, और वो जाके सर्वर के पास जाके पहुंचता है। जब वो सर्वर के पास जाके पहुंचता है, सर्वर फिर सोचता है कि मुझे अभी कनेक्शन बंद नहीं करना है, मुझे और भी डेटा क्लाइंट को भेजना है। तो वो क्या करता है कि चलो जो फिन पैकेट है उसको एक्नॉलेज करता है, बोलता है कि ठीक है, तुमने अभी वाई तुम्हारा नेक्स्ट एक्सपेक्टेड है, तो मैं अभी सीक्वेंस नंबर वाई बना के एक पैकेट भेजा और तुम्हारा जो सीक्वेंस था वो एक्स था, तो एक्स प्लस वन मुझे चाहिए। तो ये तो हमेशा ऐसा ही होता है TCP में, तो उसने एक्नॉलेजमेंट भेज दिया। फिर सर्वर क्या करता है, और क्लाइंट कुछ भेजता नहीं है अभी बीच में, यहाँ पे देखो क्लाइंट कुछ भी नहीं भेजने वाला।
क्लाइंट बस सर्वर से जो डेटा आ रहा है उसका एक्नॉलेजमेंट ही भेजेगा। कुछ नहीं भेजने का मतलब यह है कि वो डेटा नहीं भेजता, सर्वर बस डेटा भेजता रहता है, क्लाइंट उसको एक्नॉलेज तो ऑफकोर्स करेगा ही। तो देखो यहाँ पे देखो सर्वर जो है वो डेटा अभी क्लाइंट को भेजे जा रहा है और क्लाइंट उसको एक्नॉलेजमेंट दिए जा रहा है। लेकिन सर्वर का जब मन किया कि चलो मुझे अभी क्लोज करना है, तो सर्वर क्या करेगा, अपने तरफ से फिन भेजेगा, बोलेगा चलो मुझे भी फिनिश करना है, और जिसको कि एक्ट करेगा क्लाइंट। तो ये Half-Close कैसे डिफरेंट है, ये जो proper three way handshake use करके जो connection termination, जैसे कि फिन, फिन एक्, एक् दोनों को एक टाइम पे मन किया कि चलो हमें टर्मिनेट करना है और दोनों अग्री करते हैं कि हमको टर्मिनेट करना है। ये और ये Half-Close कैसे डिफरेंट हुए कि Half-Close में बस क्लाइंट को क्लोज करना होता है, क्लाइंट ने बोला मुझे क्लोज करना है, सर्वर बोलता है कि जो मुझे अभी और डेटा भेजना है तुम्हें, तो मैं डेटा भेज रहा हूँ, तुम मुझे एक्नॉलेजमेंट भेजते रहो। जब सर्वर को पता लगा कि चलो अभी मैं डेटा मैंने भेज दिया, अभी मुझे क्लोज करना है, तो सर्वर उस टाइम पे फिन पैकेट भेजता है और यह फाइनल जब एक् पैकेट आता है क्लाइंट से, फिर जाके connection close होता है। अब चलो थोड़ा देखते हैं, ये जो कॉम्प्लिकेटेड स्टेट ट्रांजिशन डायग्राम है ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड दिख रहा होगा, लेकिन अब तक तुमने जो भी सुना है और समझा है TCP के बारे में वो पूरा चीज़ यहीं पे ही है, तो ज़्यादा इसके बारे में डरने की ज़रूरत नहीं है। इसको जब हम पार्ट्स करके आगे जाके देखेंगे तो वो समझना थोड़ा आसान होगा। यहाँ पे मैं थोड़ा सा बता दूं कि इस डायग्राम को रीड कैसे करना है। यहाँ पे देखो, जो सर्वर और क्लाइंट जो होते हैं ना, वो शुरू में वो हमेशा क्लोज्ड स्टेट में होता है, वो हमेशा क्लोज स्टेट में होता है। फिर क्या होता है, सर्वर जो होता है वो पैसिव ओपन करता है, वो लिसन स्टेट में होता है, बोलता है कि चलो मैं यहाँ पे बैठा हूँ और मैं सुन रहा हूँ, क्लाइंट से कोई अगर connection का रिक्वेस्ट आता है तो हम बनाएंगे connection. क्लाइंट क्या करता है, वो एक्टिव ओपन करता है। एक्टिव ओपन करता है क्या मतलब है, वो सिन पैकेट भेज देता है। यहाँ पे देखो सिन करके वो कौन से स्टेट में आके पहुंचता है, वो सिन सेंट स्टेट में होता है। क्लाइंट यहाँ पे बैठा हुआ है, चलो सर्वर के पास आके सिन यहाँ पे पहुंच गया, तो सर्वर ने क्या किया, सिन एक् भेजा और वो इस स्टेट में आके बैठा हुआ है, अभी सिन रिसीव्ड स्टेट में बैठा है। तो जो सिन एक् है वो आके यहाँ पे देखो क्लाइंट के पास आके पहुंच गया, तो उसने फिर एक फाइनल एक् भेजा, three way handshake का जो फाइनल चीज है वो भेज दिया, तो वो जाके एस्टैब्लिश स्टेट में बैठ गया। कौन, क्लाइंट। और सर्वर के पास वो एक् जाके जब पहुंचा तो सर्वर भी जाके एस्टैब्लिश स्टेट में जाके पहुंच गया। ये हो गया तुम्हारा three way connection एस्टैब्लिशमेंट। चलो अभी थोड़ा सा अगर connection को क्लोज करना है तो क्या होता है उसके बारे में देखते हैं। चलो सर्वर अभी यहाँ पे एस्टैब्लिश स्टेट में बैठा हुआ है और मान लो उसको एक फिन पैकेट मिल गया क्लाइंट से, तो सर्वर क्या करता है? अगर सर्वर को तुरंत कनेक्शन क्लोज नहीं करना तो वो क्या करेगा, जब वो फिन पैकेट क्लाइंट से आता है तो उसका वो एक एक्नॉलेजमेंट भेज देगा तुरंत, बोलेगा ठीक है मुझे तुम्हारा जो फिन पैकेट है वो मिल गया। अब वो क्या करता है, अपना जो एप्लीकेशन प्रोग्राम है, जो एप्लीकेशन लेयर पे चल रहा है, उसके लिए वो वेट कर रहा है क्लोज वेट स्टेट में कि तुम्हारा डेटा भेजना कब ख़त्म होगा उसके बाद ही मैं फिनिश करूँगा, है ना। तो वो हमने पहले देखा था, पहले एक स्लाइड में कि सर्वर अगर तुरंत बंद करना नहीं चाहता, ये Half-Close सिनेरियो है, सर्वर बंद नहीं करना चाहता, तो वो क्या करता है कि चलो जो क्लाइंट से जो फिनिश का पैकेट है, जो फिन पैकेट है, उसको उसने बोला कि ठीक है मैंने एक्नॉलेज किया, लेकिन मैं अभी तैयार नहीं हूँ कनेक्शन फिनिश करने के लिए। तो वो क्या करता है, डेटा भेजता रहता है, क्लाइंट उसको एक्नॉलेजमेंट भी भेजता रहता है, ठीक है। जब एप्लीकेशन लेयर का जो प्रोग्राम है बोलता है कि चलो अभी डेटा भेजना ख़त्म हुआ, तो क्या होता है, तो सर्वर को एक क्लोज का सिग्नल मिलता है कि ठीक है चलो तुम भी क्लोज करो। तो सर्वर क्या करता है, फिन पैकेट क्लाइंट को भेजता है और फिर वो लास्ट एक्ट के स्टेट में वेट करता रहता है कि क्लाइंट से भी तो एक एक्नॉलेजमेंट आएगा ना, जो फाइनल एक्नॉलेजमेंट है, ठीक है। तो वो जब आके क्लाइंट से पहुँच जाता है तो सर्वर फिर क्लोज्ड स्टेट में चला जाता है। जो डॉटेड लाइन है वो सर्वर के ट्रांजिशन है, तो वो फिर एक क्लोज स्टेट में चला जाता है। ये हो गया Half-Close सर्वर के नज़रिए से। अब क्लाइंट के नज़रिए से हम ये Half-Close को देखते हैं। तो क्लाइंट यहाँ पे एस्टैब्लिश स्टेट में है, उसको क्लोज करना है। वो पहले मन बनाता है कि क्लोज करना है, तो वो क्या करता है, फिन पैकेट सर्वर को भेज देता है और वो फिन वेट वन के स्टेट में रहता है। इस स्टेट में क्या होता है, फिर सर्वर का यहाँ पे हम देखा था कि सर्वर तुरंत एक ऐक भेज देता है। जब फिन आता है तो वो ऐक भेजता है, जब वो ऐक आके क्लाइंट के पास पहुँचता है तो वो फिन वेट टू के स्टेट में जाके रहता है। फिन वेट टू के स्टेट में जब वो क्लाइंट पड़ा होता है तो वो डेटा आता रहता है सर्वर से, है ना, और वो क्लाइंट जो है वो एक्नॉलेजमेंट भेजता रहता है। लेकिन जब फाइनली जब सर्वर मन बनाता है कि चलो मेरा एप्लीकेशन लेयर का जो भी डेटा है वो सब कुछ चला गया है, अभी मुझे भी क्लोज करना है, तो वो जो फिन भेजता है तो वो ये फिन यहाँ पे आता है। फिर क्लाइंट क्या करता है, ऐक भेजता है और वो ऐक आके इधर पहुँचता है और सर्वर जो है वो तुरंत क्लोज स्टेट में चला जाता है। लेकिन क्लाइंट जो है वो अभी भी एक टाइम वेट स्टेट में आके रुकता है। ये क्यों करता है? क्योंकि सर्वर ने फिन भेजा, क्लाइंट ने ऐक भेज दिया, उसके बाद क्लाइंट को भी क्लोज होना चाहिए। लेकिन ये टू एम एस एल, ये एम एस एल क्या है? एम एस एल है मैक्सिमम सेगमेंट लाइफ टाइम। इसका मतलब क्या है कि एक सेगमेंट इंटरनेट पे मैक्सिमम कितने टाइम तक जिंदा रहेगा। उसके बाद हम मान सकते हैं कि चलो ये सेगमेंट कहीं पे गुम हो गया होगा, ड्रॉप हो गया है या इसका कुछ पता नहीं है। तो ये टू एम एस एल क्या है, मतलब ये आर टी टी जैसा समझ लो कि सेगमेंट गया, फिर उसका अगर एक्नॉलेजमेंट आया नहीं तो टू टाइम्स हमने ले लिया।
तो ये टू एमएसएल के लिए क्यों वेट करता है क्लाइंट, तुरंत जाके क्लोज क्यों नहीं हो जाता? ये इसलिए क्योंकि क्लाइंट ने जो एक्नॉलेजमेंट भेजा, जो फाइनल एक्नॉलेजमेंट भेजा, वो सर्वर तक पहुंचेगा, इसका क्या गारंटी है? नहीं है। अगर वो एक्नॉलेजमेंट ड्रॉप हो जाता है, सर्वर कुछ टाइम के बाद टाइम आउट होगा और वो फिर से एक फिन भेज सकता है, क्योंकि सर्वर को वो ऐक पहुंचना बहुत जरूरी है। सर्वर के पास अगर वो फाइनल जो ऐक है जो क्लाइंट ने भेजा है वो अगर नहीं पहुंचता तो सर्वर को पता भी नहीं है कि जो फिन उसने भेजा था पहले वो क्लाइंट के पास पहुंचा भी कि नहीं। तो क्लाइंट को थोड़ा वेट करना चाहिए टू एमएसएल के लिए कि चलो मैंने जो ये फाइनल ऐक भेजा ये सर्वर के पास अगर नहीं पहुंचा तो सर्वर को थोड़ा टाइम देना चाहिए कि वो टाइम आउट हो और वो फिर से और एक फिन पैकेट भेजे। तो इसीलिए क्लाइंट थोड़ा सा वेट करता है। अगर उतने वेट के अंदर सर्वर से कुछ आता नहीं है, मतलब क्या हो गया कि सर्वर के पास ऐक जाके पहुंच गया होगा, तो फिर ये क्लाइंट क्या करता है, वो भी क्लोज स्टेट में आके पहुंचता है। चलो अभी देखते हैं कि जो three way handshake use करके टर्मिनेशन कैसे होता है, जिसमें कि क्लाइंट बोलता है कि फिन, सर्वर बोलता है ठीक है मुझे भी बंद करना है, फिन ऐक, फिर क्लाइंट बोलता है ऐक। ये कैसे होता है? चलो क्लाइंट को बंद करने का मन अभी हुआ तो उसने क्या किया, ये देखो थोड़ा कलर चेंज करके दिखाता हूं। क्लोज करने का मन किया तो उसने एक फिन का पैकेट भेजा और वो ये फिन वेट वन स्टेट में आ गया। अभी सर्वर के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, कि सर्वर क्या करेगा। सर्वर अगर खाली ऐक भेजता है तो वो Half-Close सिनेरियो हो गया। सर्वर ने अगर फिन ऐक भेज दिया, यहां पे फिन ऐक, तो ये थ्री वे हो गया। तो क्लाइंट ने बोला ठीक है मेरा भी ऐक है, और ये, ये टाइम वेट स्टेट में पहुंच गया। क्यों? क्योंकि ये जो फाइनल ऐक है ना, ये सर्वर के पास अगर नहीं पहुंचा तो सर्वर फिर से फिन भेज सकता है, तो क्लाइंट को थोड़ा सा वेट करना जरूरी है, ठीक है, जो कि मैंने अभी Half-Close के सिनेरियो में भी, भी एक्सप्लेन किया था। तो अगर वो टू एमएसएल के बीच में के, के, के अंदर अगर सर्वर से कुछ भी नहीं आता तो क्लाइंट क्या करेगा, क्लोज स्टेट में चला जाएगा। तो ये हो गया three way handshake use करके क्लोज करना। बाकी इस डायग्राम में जो भी है उस पर अभी ध्यान देने की जरूरत नहीं है। अगर आपको यह डायग्राम देख के three way handshake use करके कनेक्शन कैसे एस्टैब्लिश होता है, Half-Close कैसे होता है, और ये three way handshake use करके टर्मिनेशन कैसे होता है, उतना समझ के, समझ में आ गया तो उतना काफी है। और देखो वो जो states के एक्सप्लेनेशन है ना वो यहाँ पे है, जो क्लोज स्टेट में है, सर्वर क्लाइंट दोनों हो सकते हैं, कोई कनेक्शन है ही नहीं, दोनों स्टेट में बैठे हुए हैं। लिसन स्टेट में कौन होता है, सर्वर। पैसिवली खुला रखता है कि चलो कोई अगर सिन पैकेट आ गया क्लाइंट से तो मैं फिर कनेक्शन बनाने के बारे में सोचूँगा। सिन सेंड स्टेट में कौन होता है? क्लाइंट। उसने सिन भेजा, अभी waiting for acknowledgement. SYN received state में कौन होता है? सर्वर। उसने सिन लिया क्लाइंट से, फिर सिन ऐक भेजा, अभी वो फाइनल जो ऐक है three way handshake connection establishment का जो फाइनल ऐक होता है जो क्लाइंट भेजता है, उसके लिए वो वेट कर रहा है। एस्टैब्लिश्ड में दोनों हो सकते हैं, क्लाइंट सर्वर दोनों एस्टैब्लिश्ड हैं। ये फिन वेट वन स्टेट क्या है कि क्लाइंट ने फिन भेज दिया, अभी वो ऐक के लिए वेट कर रहा है। फिन वेट टू स्टेट में कब होता है कि अगर Half-Close होता है तो वो इस स्टेट में आएगा। Half-Close का क्या मतलब? क्लाइंट ने फिन भेजा, सर्वर बोलता है कि मैंने बस ऐक भेजना है, मुझे अभी फिन नहीं करना, मुझे फिनिश नहीं करना, और भी डेटा भेजना है। तो फिर क्लाइंट क्या करता है कि ऐक मिल गया तो वो फिन के लिए वेट करता है और सर्वर भी डेटा भेज सकता है क्योंकि सर्वर अभी भी हाफ ओपन है, वो सर्वर अभी खुला है, कनेक्शन हाफ ओपन है। हालाँकि क्लाइंट की तरफ से मन बन चुका है कि अभी कनेक्शन बंद करना है। फिन वेट टू स्टेट कब आता है? जब Half-Close का सिचुएशन होता है। ये क्लोज वेट कब होता है? ये क्लोज वेट जो है ये सर्वर का स्टेट है कि क्लाइंट के तरफ से फिन आ गया, एक्नॉलेजमेंट भी भेज दिया, मतलब क्या फिन नहीं भेजा, एक्नॉलेजमेंट भेजा है। हमारे तरफ से और भी डेटा भेजना है, हमारे जो एप्लीकेशन लेयर का जो प्रोसेस है सर्वर के साइड में वो अभी तैयार नहीं है क्लोज करने के लिए, उसको और भी डेटा भेजना है। तो वो क्या बोलता है कि waiting for application to close. ठीक, ये टाइम वेट स्टेट किसका हो सकता है? ये क्लाइंट का होता है। इसमें क्या होता है कि क्लाइंट ने तो चलो पहला फिन भेज लिया, तो क्या हो सकता है कि अगर उसका बस ऐक आया तो वो फिन वेट टू स्टेट में जाएगा और उसके बाद सर्वर को जब मन करेगा कि चलो मुझे भी क्लोज करना है तो वो सेकंड फिन भेजेगा। नहीं तो और एक सिनेरियो में क्या हो सकता है कि क्लाइंट ने फिन भेजा, फिर सर्वर ने भी तुरंत फिन भेज दिया, तो दोनों के केस में जब सेकंड फिन आ गया, वो Half-Close हो या three way handshake का क्लोज हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जब सेकंड फिन सर्वर से आ गया है ना, और तुमने ऐक भेज दिया, तो तुमको ये two M S L two into maximum segment life time का टाइम आउट के लिए वेट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि तुमने ऐक भेजा ना, ये ऐक, ये ऐक सर्वर के पास जाके पहुंचेगा, इसका क्या गारंटी है? अगर ड्रॉप हो जाता है ये ऐक किसी कारण अगर सर्वर के पास नहीं पहुँच पाता, फिर सर्वर फिर से फिन भेजेगा ना, क्योंकि सर्वर को तो पता नहीं है ये जो फिन आया, जो सेकंड फिन है सर्वर की तरफ से, ये क्लाइंट के पास पहुँचा कि नहीं, सर्वर को नहीं पता। तो इसीलिए सर्वर का जब टाइम आउट होगा, अगर ये ऐक जाके नहीं पहुँचता है वो फिन का, तो सर्वर फिर से फिन भेज सकता है। तो इसलिए क्लाइंट को वेट करना चाहिए, देखना चाहिए कि चलो सर्वर को भी समझ में आ रहा है कि नहीं कि मैंने भी एक्नॉलेजमेंट दिया है।
ये लास्ट एक् किसके स्टेट में है? ये सर्वर के स्टेट में आता है कि सेकंड फिन भेज दिया सर्वर ने, अभी क्लाइंट के तरफ से एक् आने का वो वेट कर रहा है। बस ये, यही तो चीज़ है। ये स्टे, ये स्टेट में जब सर्वर पड़ा रहता है लास्ट एक् के स्टेट में, तो वो एक्नॉलेजमेंट आएगा कि नहीं आएगा सर्वर को भी नहीं पता, क्लाइंट को भी नहीं पता। इसीलिए क्लाइंट उस साइड पे two M S L time out में वेट करता है और सर्वर लास्ट एक् में होता है। जब एक् आके पहुँच जाता है फिर क्लोज होता है जाके कनेक्शन। अगर वो जो Half-Close का जो सिचुएशन है वो अगर इतने अच्छे से समझ में नहीं आया तो हमने यहाँ पे क्या किया है, वो जो states है ना उसको वहाँ से निकाल के यहाँ पे थोड़ा सिंप्लीफाई करके दिखाया है। तो क्लाइंट के नज़रिए से Half-Close कैसे होता है, तो क्लाइंट अभी मान लो एस्टैब्लिश स्टेट में है, उसको क्लोज करने का मन किया तो उसने फिन का पैकेट भेज दिया और वो फिन वेट वन स्टेट में आ गया। और ये Half-Close है तो सर्वर से फिन नहीं आने वाला, सर्वर अभी भी डेटा भेजना चाहता है तो वो बस एक एक् भेजता है। तो क्लाइंट क्या होता है, फिन वेट टू स्टेट में जाके पहुँचता है और वो वेट करता है कि चलो सर्वर कब फिनिश करेगा कनेक्शन। सर्वर का डेटा भेजना जब भी ख़त्म होता है तो सर्वर एक फिन पैकेट भेजता है जिसका कि क्लाइंट एक एक्नॉलेजमेंट भी भेजता है और वो जाके टाइम वेट स्टेट में जाके बैठता है। क्यों बैठता है? क्योंकि ये जो एक्नॉलेजमेंट उसने भेजा है यहाँ पे, इसको पहुँचने में टाइम लगेगा और चांसेस है कि ये जो एक्नॉलेजमेंट है वो गुम हो जाए। तो सर्वर को टाइम देना चाहिए कि अगर सर्वर के पास ये एक्नॉलेजमेंट जाके नहीं पहुँचता है तो सर्वर फिर से ये जो फिन है वो भेज सकता है। इसलिए क्लाइंट को तुरंत क्लोज नहीं कर देना चाहिए, क्योंकि क्लोज करने के बाद क्लाइंट फिर कोई भी चीज़ को रिस्पॉन्ड नहीं कर सकता। सर्वर अगर दूसरे बार एक फिन भेजता है, क्योंकि वो एक् जो पहले वाले का था जो क्लाइंट ने सर्वर को भेजा था वो पहुँचा नहीं सर्वर के पास, तो इसीलिए क्लाइंट को थोड़ा सा वेट करना चाहिए। और जब वो टाइम आउट हो गया, उसका मतलब चलो सर्वर को एक् तो पहुँच ही गया होगा, लेकिन क्यों? क्योंकि सर्वर के पास से कुछ आया नहीं ना, और तो इसीलिए मतलब सर्वर के पास एक् पहुँच गया होगा तो क्लाइंट जाके क्लोज करता है। फिर अगर उसको ओपन करना है फिर वो सिन भेजेगा, सिन सेंट किस स्टेट में आएगा, फिर सर्वर के तरफ से अगर सिन एक् आ गया तो ये एक् भेज के एस्टैब्लिश स्टेट में फिर से आ जाएगा। अच्छा, सर्वर के नज़रिए से देखते हैं, मान लो सर्वर अभी एस्टैब्लिश्ड है, ठीक है, और सर्वर के पास एक फिन आके पहुँचता है। सर्वर को क्लोज नहीं करना, Half-Close करना है, क्योंकि सर्वर को अभी भी डेटा भेजना है, तो सर्वर एक् भेजता है, फिर क्लोज वेट स्टेट में रहता है। क्लोज वेट में क्यों रहता है? क्योंकि वो किसके लिए वेट करता है? क्लाइंट के लिए नहीं, वो वेट करता है अपने खुद के एप्लीकेशन लेयर प्रोग्राम के ऊपर कि तुम्हारा डेटा भेजना कब खत्म होगा। चलो वो जब खत्म हो गया तो अभी क्लोज का सिचुएशन आ गया, तो सर्वर अपने तरफ से फिन भेजता है और वो फिर जो लास्ट एक्नॉलेजमेंट है क्लाइंट के तरफ से उसके लिए वो वेट करता है। वो एक् जब आके पहुँचता है तो सर्वर भी अपना कनेक्शन क्लोज करता है। फिर ओपन के टाइम पे क्या होता है, वो पैसिवली लिसन करके बैठता है कि चलो कब कोई सिन आएगा। तो कोई अगर यहाँ पे देखो लिसन कर रहा है, कोई अगर सिन आ गया तो वो क्या करता है क्लाइंट से, तो वो सिन एक् भेजता है क्लाइंट को, तो वो सिन रिसीव्ड स्टेट में होता है। जब वो फाइनल एक् आता है कनेक्शन एस्टेब्लिशमेंट का जो एक् क्लाइंट से, तो सर्वर भी फिर से एस्टेब्लिश स्टेट में आ जाता है। देखो ये एक टाइमलाइन डायग्राम है जो कि काफ़ी ईजी है समझना, इसको देख लो। आ, दोनों क्लोज स्टेट में है, है ना। फिर क्लाइंट ने यहाँ पे एक्टिव ओपन किया तो उसने सिन पैकेट भेजा। सिन पैकेट भेजने के बाद वो सिन सेंड स्टेट में चला गया। सर्वर यहाँ पे लिसन स्टेट में था, सिन पहुँचने के बाद वो सिन एक् भेज के सिन रिसीव्ड स्टेट में आ जाता है। फिर जो सिन एक् जब क्लाइंट के पास पहुँचता है तो क्लाइंट क्या करता है कि एक एक्नॉलेजमेंट भेज के एस्टेब्लिश्ड हो जाता है, और ये एक् जब आके सर्वर के पास पहुँचता है तो वो भी एस्टेब्लिश्ड हो जाता है। तो दोनों क्या करते हैं, फिर डेटा ट्रांसफर करते हैं। क्लाइंट का इसमें क्या हो गया, क्लाइंट को अभी चलो बंद करना है, तो उसने क्या किया, फिन पैकेट भेजा और वो फिन वेट वन स्टेट में आ गया। सर्वर को अभी Half Close करना, उसके पास अभी भी डेटा है देने के लिए, तो सर्वर बस एक एक् पैकेट भेजता है, फिन नहीं भेजता। जब वो एक् आके पहुँचता है क्लाइंट के पास तो वो फिन वेट टू स्टेट में आ जाता है, और दोनों के बीच में भी डेटा ट्रांसफर अभी भी चलता है कि चलो बस डेटा ट्रांसफर जो है यहाँ पे ध्यान रखो कि सर्वर क्लाइंट को डेटा भेज रहा है, क्लाइंट बस उसका एक्नॉलेजमेंट देता है, क्लाइंट अपने तरफ से कोई डेटा नहीं भेजता, उसके पास डेटा भेजने के लिए है नहीं, उसने इसीलिए तो क्लोज करने का मन बनाया था। इसी दौरान जो सर्वर होता है वो क्लोज वेट स्टेट में रहता है। किसके लिए क्लोज वेट करता है वो? अपने एप्लीकेशन लेयर प्रोग्राम के ऊपर वो वेट करता है। जब जब वो वेट खत्म हो जाता है तो उन, उन, सर्वर ने भी मन बना लिया कि हमें भी क्लोज करना है, तो वो क्या करता है, पैसिव क्लोज। जब जब उसका सिचुएशन आता है वो क्या करता है कि एक फिन पैकेट भेजता है क्लाइंट को। ये पैकेट जब आके पहुँचता है तो क्लाइंट क्या करता है कि चलो मैं एक एक् भेज रहा हूँ, मैंने तो क्लोज कर ही लिया था, तुमने भी बोला तुमको भी क्लोज करना है, तो मैं टाइम वेट स्टेट में आता है। क्यों, यहाँ पे ध्यान दो, टाइम वेट इसीलिए करता है क्योंकि ये जो एक् का जो पैकेट है ना, क्या पता ये बीच में कहीं पे गुम हो गया, सर्वर के पास जाके पहुँचा नहीं, सर्वर अभी वेट कर रहा है ना लास्ट एक् के लिए, जब फिन भेजा तो वो लास्ट एक् किसका लास्ट एक्, क्लाइंट की तरफ से लास्ट एक्नॉलेजमेंट आना है, किसका एक्नॉलेजमेंट, जो फिनिश पैकेट भेजा है सर्वर ने उसका एक्नॉलेजमेंट आना है, इसलिए वो लास्ट एक् स्टेट में बैठा हुआ है। लेकिन ये हमेशा के लिए नहीं बैठेगा, अगर ये एक्नॉलेजमेंट किसी कारण अगर ड्रॉप हो गया तो सर्वर फिर से फिन भेज सकता है, लेकिन वो फिन पहुँचने तक क्लाइंट को भी जिंदा रहना चाहिए। क्लाइंट अगर तुरंत एक् भेजने के बाद क्लोज हो गया और उसके बाद अगर ये एक्नॉलेजमेंट ड्रॉप हो गया और सर्वर टाइम आउट करके फिर से फिन भेजता है तो वो फिन को सुनने के लिए क्लाइंट नहीं होगा।
तो इसीलिए क्लाइंट जो है वो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करता है, two M S L, two maximum segment life time तक वेट करता है। एक एम एस एल क्या होता है, वो एक सेगमेंट मैक्सिमम इंटरनेट में कितने टाइम तक जिंदा रह सकता है। तो दो बार उसका वेट करना मतलब क्या है कि ये जो ऐक गया, अगर ऐक ड्रॉप हुआ होगा उसके बाद उसने फिन भेजा होगा तो टू एम एस एल तक वेट करना ज़रूरी है। और ये ऐक अगर आके पहुंच गया सर्वर के पास तो सर्वर फिर से फिन नहीं भेजेगा और ये क्लाइंट के तरफ से वो टाइम आउट हो जाएगा, तो क्लाइंट भी क्लोज स्टेट में आ गया, सर्वर भी ऐक मिलने के बाद वो भी क्लोज स्टेट में आ गया।